Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग पल्स विड्थ मॉड्यूलेटेड वेव को जनरेट करके देखेंगे अपने Timer 2 के फास्ट PWM मोड में। सो, अगर आप लोगों को नहीं पता फास्ट PWM मोड होता क्या है और इसको हम किस तरीके से यूज़ करते हैं तो आप इससे प्रीवियस जो दो वीडियोज़ हैं उनको ज़रूर से देख लीजिएगा। तो फ़िलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर अपनी कुछ कैलकुलेशंस को देखना है। देखिए, पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को यहाँ पर फ्रीक्वेंसी का एक फार्मूला बताया था। अब ये फार्मूला बेसिकली है क्या? देखिए, जो भी आप लोग यहाँ पर pulse width modulated waveform generate करते हैं उसकी फ्रीक्वेंसी अगर आप फाइंड आउट करना चाहते हैं तो वो चीज़ हम लोग इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर हम लोगों की जो भी वेवफॉर्म है उसकी फ्रीक्वेंसी की अगर बात की जाए तो वो दो चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है। एक है हमारी फ्रीक्वेंसी जिससे कि आपका जो Timer है वो रन होने वाला है, और दूसरा है हम लोगों का प्री स्केलर। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर ये कंसिडर कर रहे हैं कि हम लोगों का जो Timer है वो सीपीयू की फ्रीक्वेंसी से ही रन होगा, और सीपीयू को हम लोगों ने यहाँ पर वन मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी दी है, ठीक है। और यहाँ पर हम लोगों को पता है कि Timer 2 के साथ हम लोगों को यहाँ पर कुछ प्री डिफाइंड प्री स्केलर्स मिलते हैं जो कि कुछ इस तरीके से हैं। तो अब इसके करस्पॉन्डिंग अगर आप लोग यहाँ पर कैलकुलेशंस करेंगे तो यहाँ पर हम लोगों को अपनी फ्रीक्वेंसीज मिल जाएंगी आउटपुट वेव फॉर्म के लिए, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर वन प्री स्केलर लेते हैं और अगर हम लोगों की यहाँ पर फ्रीक्वेंसी वन मेगाहर्ट्ज़ है तो इसके करस्पॉन्डिंग जो भी हम लोगों का वेव फॉर्म आएगा उसकी फ्रीक्वेंसी होगी 3.906 किलोहर्ट्ज़। सेम इसी तरीके से अगर आप लोग यहाँ पर 1024 प्री स्केलर लेते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों को यहाँ पर 3.8 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी जनरेट होगी, या फिर आप कह सकते हैं 0.0038 किलोहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी जनरेट होगी। तो आप लोगों को अब यहाँ पर आउटपुट वेव फॉर्म का फ्रीक्वेंसी मिल गया, तो इसके करस्पॉन्डिंग आप लोग यहाँ पर टाइम पीरियड भी निकाल सकते हैं अपनी वेव फॉर्म का, ठीक है। तो वन प्री स्केलर के करस्पॉन्डिंग हम लोगों का यहाँ पर जो टाइम पीरियड आएगा वो आएगा 0.256 मिली सेकेंड्स का। और सेम ऐसे ही आप लोग अलग अलग प्री स्केलर्स के लिए यहाँ पर वैल्यूज़ देख सकते हैं। 1024 के लिए हम लोगों को ये मिलेगा 263.158 मिली सेकेंड्स। तो यहाँ पर आप लोगों को चीज़ें क्लियर हो जानी चाहिए कि अगर आप लोग Timer 2 को 1 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी से रन करेंगे तो उसके करस्पॉन्डिंग फास्ट PWM मोड में हम लोगों की ये पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसीज ही हम लोग जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई फ्रीक्वेंसी जनरेट करना चाहते हैं तो आपको अपना जो Timer है इसकी फ्रीक्वेंसी को चेंज करना होगा। सो नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग कैलकुलेशंस देख लेते हैं अपनी ड्यूटी साइकिल के लिए। तो सबसे पहले आपको ड्यूटी साइकिल का फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। तो ड्यूटी साइकिल जो है वो होता है on time divided by on time plus off time, ठीक है। तो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा था जो भी हम लोग यहाँ पर वेवफॉर्म जनरेट करते हैं उसकी कुछ एक फ्रीक्वेंसी होती है और उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों को यहाँ पर एक टाइम पीरियड मिलता है। तो अब ये जो पूरा हमको टाइम पीरियड मिला है इस पूरे टाइम पीरियड में से हम लोगों का जो पल्स है वो कितने टाइम के लिए हाई रहती है डिवाइडेड बाई ये जो टाइम है, ये जब हम करते हैं तो हम लोगों को यहाँ पर ड्यूटी साइकिल मिलती है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप यहाँ पर समझ सकते हैं। ये हम लोगों का जो वेव है उसके अलग-अलग पीरियड्स हैं। अब इसमें से हम लोगों का ये जो पूरा है ये पूरा टोटल टाइम है, या फिर इसको आप on time plus off time बोल सकते हैं। अब इस पूरे टाइम में से हम लोगों का यहाँ पर जो पल्स है वो कितने टाइम के लिए हाई है ये हम लोगों को देखना होगा। अब सपोज कीजिए ये जो टोटल हम लोगों का टाइम पीरियड है इसको कंसिडर करते हैं वन मिली सेकेंड, ठीक है। अब इसमें से सपोज करते हैं हम लोगों का जो ऑन टाइम है वो है ज़ीरो पॉइंट फाइव मिली सेकेंड्स, ठीक है। तो इसमें से अगर हम लोगों को ड्यूटी साइकिल फाइंड आउट करनी होगी तो सिंपली आप क्या करेंगे, यहाँ पर जो ऑन टाइम है that is zero point five milli seconds और इसको आप डिवाइड करेंगे कितने से, टोटल टाइम से। टोटल टाइम हम लोगों का है वन मिली सेकेंड, तो इसको आप अगर वन से डिवाइड करते हैं तो आप लोगों का यहाँ पर ड्यूटी साइकिल आ जाएगा पॉइंट फाइव, या फिर हम लोग इसको कभी कभार इंटू हंड्रेड भी कर देते हैं तो आपका ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट ड्यूटी साइकिल आपकी हो जाएगी। सो, फिलहाल फास्ट PWM मोड में हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो बेसिकली डिपेंड करता है O C R two register की वैल्यू के ऊपर, और जो O C R two register है ये हम लोगों का एट बिट का रजिस्टर है, तो इसका जो रिजोल्यूशन होगा वो टू फिफ्टी सिक्स का होगा, या फिर आप कह सकते हैं कि इसकी जो वैल्यू होगी वो ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव के बीच में ही हो सकती है। सो ड्यूटी साइकिल के करस्पॉन्डिंग आप लोगों को यहाँ पर ओ सी आर टू में क्या वैल्यू डालनी है, इसके लिए हम लोगों के पास यहाँ पर दो फॉर्मूलेज गिवन है, ठीक है। तो ये हम लोगों का जो फॉर्मूला है ये नॉन इन्वर्टिंग मोड के लिए है और ये फॉर्मूला इन्वर्टिंग मोड के लिए है, ठीक है। तो इन फॉर्मूलेज के हिसाब से आप लोग यहाँ पर ओ सी आर टू की वैल्यूज को फाइंड आउट कर सकते हैं। Now suppose अगर नॉन इन्वर्टिंग मोड में आप लोगों को यहाँ पर हंड्रेड परसेंट ड्यूटी साइकिल के करस्पॉन्डिंग ओ सी आर टू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो सिंपली आप यहाँ पर हंड्रेड वैल्यू पुट करेंगे तो आप पाएंगे कि आपको यहाँ पर ओ सी आर टू में वैल्यू टू फिफ्टी फाइव देनी होगी। सेम ऐसे ही अगर आप लोग यहाँ पर 50% ड्यूटी साइकिल के करस्पॉन्डिंग ओ सी आर टू की वैल्यू फाइंड आउट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर, अ, 50 वैल्यू लिखनी है, तो उसके करस्पॉन्डिंग आपको यहाँ पर जो है ओ सी आर टू की वैल्यू, अ, वन ट्वेंटी सेवन मिल जाएगी, ठीक है। सेम ऐसे ही अगर आप लोग ज़ीरो परसेंट ड्यूटी साइकिल के करस्पॉन्डिंग ओ सी आर टू की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो आप लोगों को ये वैल्यू मिलेगी माइनस वन, ठीक है। बट ओ सी आर टू जो है उसकी रेंज ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव के बीच में है, तो आप लोग यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ पर नॉन इन्वर्टिंग मोड में हम लोग ज़ीरो परसेंट ड्यूटी साइकिल नहीं निकाल सकते हैं। और ये चीज़ मैंने आप लोगों को इससे प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, अ, वहाँ पर हम लोगों ने बात की थी जो एक्सट्रीम हम लोगों की कंडीशन होती है, मतलब कि आपका जब वैल्यू टू फिफ्टी फाइव होती है या फिर ज़ीरो होती है तो वो हम लोगों का एक स्पेशल केस होता है, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोगों के इस फॉर्मूले से भी वेरीफाई होती है और आगे भी हम लोग इसको एक बार इंप्लीमेंट करके अपने प्रोग्राम में देखेंगे। सेम ऐसे ही इन्वर्टिंग मोड में भी आप लोग ड्यूटी साइकिल के करस्पॉन्डिंग OCR2 की वैल्यूज़ अगर फाइंड आउट करना चाहते हैं तो इस फॉर्मूले से कर सकते हैं। अब इस फॉर्मूले में अगर आप लोग यहाँ पर 100% ड्यूटी साइकिल के करस्पॉन्डिंग अपने OCR2 की वैल्यूज़ फाइंड आउट करें तो यह आप लोगों को माइनस वन मिलेगा। तो आप यहाँ पर कह सकते हैं कि जो इन्वर्टिंग मोड है इसमें हम लोग कभी भी 100% ड्यूटी साइकिल जनरेट नहीं कर सकते हैं। सो, फिलहाल इस चीज़ को हम लोग प्रोग्रामिंग और सिमुलेशन सॉफ्टवेयर के थ्रू समझ लेते हैं। सो, प्रोग्रामिंग में सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर A V R slash I O dot H नाम की हेडर फाइल को इंक्लूड करना है और इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर मेन फंक्शन है। Now main function के अंदर सबसे पहले हम लोगों को अपने Timer टू को कॉन्फ़िगर करना होगा। तो उसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर T C C R two register को यूज़ करना है, ठीक है। तो Timer टू को हम लोग यहाँ पर फास्ट PWM मोड में यूज़ करना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग आपको यहाँ पर W G M two zero और टू वन में वन वन वैल्यूज़ देनी होंगी। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग जो ओ सी टू पिन है उससे आउटपुट लेना चाहते हैं तो वो जो आउटपुट होगा उसका क्या मोड होगा ये हम लोगों को डिफाइन करना है नॉन इन्वर्टिंग मोड। तो उसके करस्पॉन्डिंग आपको यहाँ पर कॉम टू जीरो और कॉम टू वन में वन और ज़ीरो वैल्यूज़ ऐसे कुछ देनी होंगी। नेक्स्ट, इसके बाद आप लोग यहाँ पर 1024 प्री स्केलर यूज़ करना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर C S two zero two one और टू टू को वन वन वैल्यूज़ देनी होंगी, ठीक है। तो इससे अगर आप लोग यहाँ पर टोटली कैलकुलेशन करें तो T C C R two में आप लोगों को ज़ीरो एक्स सिक्स एफ डालना होगा, तो वो चीज़ हम लोगों ने यहाँ पर लिख ली है। नाउ इसके बाद आप लोग यहाँ पर ओ सी टू पिन से आउटपुट लेना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो पी बी थ्री पिन है उसको आपने आउटपुट डिफाइन करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोगों ने यहाँ पर D D R B is equal to zero B zero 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 one zero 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 दे दिया, ठीक है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों को ओ सी आर टू रजिस्टर में कुछ वैल्यू डालनी होती है जो कि ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव के बीच में हो सकती है, ठीक है। और जो भी आप यहाँ पर ओ सी आर टू में वैल्यू डालेंगे उसके करस्पॉन्डिंग ही हम लोगों को यहाँ पर ड्यूटी साइकिल मिलती है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर नॉन इन्वर्टिंग मोड यूज़ कर रहे हैं और ओ सी आर टू में वैल्यू मैंने टू फिफ्टी फाइव डाली, तो इसके करस्पॉन्डिंग अगर आप लोग यहाँ पर कैलकुलेशन करेंगे नॉन इन्वर्टिंग मोड में तो हम लोगों को यहाँ पर हंड्रेड परसेंट ड्यूटी साइकिल मिल जाएगी, ठीक है। तो नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर वाइल वन लूप है, ये बेसिकली आपका एक इनफाइनाइट लूप है। नाउ होने यहाँ पर क्या वाला है कि आप लोगों का जो प्रोग्राम है वो यहीं पर घूमता रहेगा और बैकग्राउंड में हम लोगों का जो Timer है वो रन होता रहेगा और वहाँ पर कंपैरिजन जो है वो होते रहेंगे, ठीक है। तो जैसे ही आपका कंपैरिजन होगा वैसे ही उसके करस्पॉन्डिंग आपका जो ओ सी टू है उसमें हमारी जो वेव फॉर्म है वो हाई से लो हो जाएगी और फिर से जब आपका Timer ओवरफ्लो होगा तो अगेन वो लो से हाई होगी। तो ये बहुत सिंपल सा हम लोगों का प्रोग्राम है, तो इसको हम लोग यहाँ पर से एक बार बिल्ड कर लेते हैं।
सो, बिल्ट हो चुका है हम लोगों का प्रोग्राम। नेक्स्ट इसको हम लोग सिमुलेशन सॉफ्टवेयर में इंप्लीमेंट करके देख लेंगे। तो आपको यहाँ पर जो हेक्स फाइल जनरेट हुई है उसको फीड करना है और इसके बाद हम लोग यहाँ पर आउटपुट देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हम लोगों का जो ओ सी टू पिन है या फिर पी बी थ्री पिन है, इसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को कंटिन्यूसली यहाँ पर फाइव वोल्ट मिल रहा है, या फिर आप कह सकते हैं हाई जो है पल्स आपको मिल रही है। तो आप कह सकते हैं कि आपको यहाँ पर हंड्रेड परसेंट ड्यूटी साइकिल मिल रही है, ठीक है। तो इस ड्यूटी साइकिल को अगर आप 50 परसेंट करना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग ओ सी आर टू में आपने 127 वैल्यू डालनी होगी। तो इसको हम करके एक बार देख लेते हैं। अगर आप यहाँ पर 127 वैल्यू डालते हैं और फिर से हम इसको अगर यहाँ से बिल्ड करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों को जो है फिफ्टी परसेंट ड्यूटी साइकिल यहाँ पर मिल रही है। इस चीज़ को वेरीफाई अगर आप लोग करना चाहते हैं तो आप इसका टाइमिंग जो है थोड़ा सा बढ़ा लीजिए, ठीक है। और इसको हम लोग यहाँ से वन शॉट कर लेते हैं। थोड़ा सा मैं इसको जूम इन कर लेता हूँ। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों का जो यहाँ पर टोटल पल्स का टाइम है ये कितना आ रहा है, ये समथिंग अराउंड आपको 263 के आसपास मिल रहा है। तो हम लोगों ने यहाँ पर 1024 के करस्पॉन्डिंग फ्रीक्वेंसी और वहाँ पर पीरियड जो है वो निकाला था, तो वो समथिंग अराउंड 263 मिली सेकेंड ही आ रहा था, ठीक है। और इसके बाद अगर हम बात करें ड्यूटी साइकिल की, तो उसके लिए आप लोगों ने इसका यहाँ पर ऑन टाइम फाइंड आउट करना होगा। तो हम लोगों का जो ऑन टाइम है वो समथिंग अराउंड यहाँ पर 132 मिली सेकेंड्स दिखा रहा है। तो लगभग आपका ये 50 परसेंट ड्यूटी साइकिल आपको मिल रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही आप लोग ओ सी आर टू की और वैल्यूज़ के करस्पॉन्डिंग भी यहाँ पर आउटपुट देख सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ और हमको देखनी है ज़ीरो के करस्पॉन्डिंग, ठीक है। मैंने आपको एक्सट्रीम कंडीशंस में बताया था कुछ स्पेशल केसेस हम लोगों के होते हैं। तो देखिए ज़ीरो जब हम यहाँ पर वैल्यू रखते हैं तो यहाँ पर आपको ज़ीरो ड्यूटी साइकिल नहीं मिलेगी, हम लोगों ने कैलकुलेशन में भी देखा है, ठीक है। वहाँ पर आपको ओ सी आर टू में वैल्यू माइनस वन जब आप डालेंगे तभी ज़ीरो ड्यूटी साइकिल मिल पाती है, बट ओ सी आर टू में जो मिनिमम वैल्यू है वो ज़ीरो ही हम डाल सकते हैं, ठीक है। तो ज़ीरो के करस्पॉन्डिंग अगर आप यहाँ पर देखें तो ये देखिए आपको एक बहुत छोटे से टाइम पीरियड के लिए यहाँ पर एक स्पाइक मिलेगा। तो ये चीज़ भी हम लोगों ने यहाँ पर प्रोग्राम के थ्रू वेरीफाई कर ली, ठीक है। सो इस प्रोग्राम के थ्रू हम लोगों ने कुछ पर्टिकुलर ड्यूटी साइकिल वाली वेव्स को जनरेट किया है। Now suppose करते हैं हम लोगों को यहाँ पर जो ड्यूटी साइकिल है वो बार बार चेंज अगर करना है, तो मैंने आपको बताया था उस केस में हम लोगों ने Timer ओवरफ्लो इंटरप्ट में अपनी जो वैल्यूज़ हैं उनको चेंज करना होता है। सो नेक्स्ट हम लोग Timer ओवरफ्लो इंटरप्ट के करस्पॉन्डिंग अपने ओ सी आर टू की वैल्यूज़ को चेंज करके देख लेंगे। तो इसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर A V R slash interrupt dot H नाम की हेडर फाइल को भी इंक्लूड करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोगों को यहाँ पर इंटरप्ट को यूज़ करना है। सेकेंडली आप लोगों का यहाँ पर T C C R two में वही वैल्यूज़ रहेंगी जो इससे पहले थी, और आपको यहाँ पर ओ सी टू को आउटपुट डिफाइन करना पड़ेगा, तो उसके करस्पॉन्डिंग आपने यहाँ पर डी डी आर बी का जो पी बी थ्री होता है उसको हाई कर दिया। नेक्स्ट इसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर ओ सी आर टू में जो है वो 255 इनिशियली वैल्यू डाली है, तो इसका मतलब ये है कि हम लोगों का यहाँ पर 100% ड्यूटी साइकिल जनरेट होगा, ठीक है। इसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल किया और सेकेंडली हम लोगों ने यहाँ पर Timer टू ओवरफ्लो इंटरप्ट को भी इनेबल करना है, जो कि आपका लोकल इंटरप्ट है, तो इसको भी हम लोगों ने यहाँ पर इनेबल किया टी I am S के रजिस्टर के थ्रू। और इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर एक इनफाइनाइट लूप है। सो बेसिकली यहाँ पर हम लोगों का जो प्रोग्राम होगा वो घूमता रहेगा, ठीक है। और जैसे ही आपका कंपैरिजन मैच होगा तो नॉन इन्वर्टिंग मोड के करस्पॉन्डिंग वहाँ पर जो हम लोगों की वेव है वो अपना नेचर को चेंज करेगी और उसके बाद आपका Timer फिर से चलेगा, फिर ओवरफ्लो होगा। अब जैसे ही Timer ओवरफ्लो होगा तो हम लोगों का यहाँ पर क्या है, इंटरप्ट ट्रिगर होगा। तो इंटरप्ट ट्रिगर होते ही हम लोग देखिए यहाँ पर क्या कर रहे हैं, I S R में आ, सबसे पहले आप चेक करेंगे ओ सी आर टू की जो वैल्यू है वो ज़ीरो तो नहीं हुई है, ठीक है। तो फिलहाल हम लोगों की ओ सी आर टू की वैल्यू ज़ीरो नहीं है, तो आपका ये तो नहीं चलेगा। फिर हम क्या कर रहे हैं, O C R two is equal to O C R two minus one हम लोगों ने कर दिया। तो यहाँ पर क्या होगा, फर्स्ट टाइम में जब भी आपका इंटरप्ट आएगा तो ये जो वैल्यू है ये हो जाएगी 254, मतलब कि आपका जो यहाँ पर ड्यूटी साइकिल है वो स्लाइटली कम हो जाएगा, ठीक है। तो अब आपके ओ सी आर टू में वैल्यू 254 है, तो उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों का यहाँ पर जो पल्स है उसका ड्यूटी साइकिल निकलेगा। फिर अगेन आपका यहाँ पर इंटरप्ट आएगा, फिर से यहाँ पर ये वैल्यूज चेक होंगी। तो फिलहाल अभी भी आपका ओ सी आर टू में वैल्यू ज़ीरो नहीं है, तो फिर से आपका यहाँ पर माइनस होगा, या आपका 253 होगा। और ऐसा करते करते आपके जैसे जैसे यहाँ पर ओ सी आर टू की वैल्यूज़ कम कम होंगी, वैसे ही हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो भी यहाँ पर रिड्यूस होता रहेगा। और जैसे ही आप लोगों के यहाँ पर ओ सी आर टू में वैल्यू फाइनली ज़ीरो हो जाएगी, तो फिर से हम लोग यहाँ पर ओ सी आर टू में 255 वैल्यू डाल रहे हैं। तो ये हम लोगों का प्रोग्राम है, इसको बिल्ड करके हम लोग देख लेते हैं। सो, यहाँ पर आप देख पाएंगे हम लोगों का इनिशियली जो ड्यूटी साइकिल है वो 100% है और धीरे धीरे ये जो ड्यूटी साइकिल है ये आपको रिड्यूस होती हुई नज़र आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बहुत धीरे धीरे यहाँ पर जो है अपनी ड्यूटी साइकिल को चेंज कर रहा है, क्योंकि हम लोगों ने एक एक स्टेप में इस चीज़ को किया हुआ है, ठीक है।
अगर आप थोड़ा सा फास्ट इसको करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, आपको जो OCR में वैल्यू वन वन से आप डिक्रीज़ कर रहे थे उसको फाइव से आप करके देख लीजिए, ठीक है। तो वैसे आपको समझ आ गया होगा, फिर भी मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा चेंज करके दिखाता हूँ। इसको अगर आप यहाँ पर फाइव से चेंज करें तो देखिए आपको यहाँ पर जो चेंजेस हो रहे थे वो थोड़ा सा फास्ट होते हुए नज़र आएंगे, ठीक है। तो इससे भी ज़्यादा अगर आप फास्ट चेंजेस यहाँ पर करना चाहें तो जो वैल्यू हम लोगों ने यहाँ पर फाइव ली है उससे ज़्यादा बड़ी वैल्यू भी आप यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है। अब इस चीज़ को अगर आप लोग यहाँ पर हार्डवेयर में इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो आप एलईडी ले सकते हैं या फिर आप मोटर्स को ले सकते हैं। तो आप वहाँ पर पाएंगे कि जैसे जैसे आपका ड्यूटी साइकिल कम होगी वैसे वैसे आपकी जो एलईडी है उसकी इंटेंसिटी भी कम होगी या फिर जो मोटर है उसकी स्पीड भी आपको कम होती हुई नज़र आएगी। सो, आज के लिए इतना ही। आई होप आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो, बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।